सो हे गाइस आप सभी लोगों का स्वागत है एक नए तरीके की वीडियो में, जो कि ये सीरीज मैं स्टार्ट करने वाला हूं, ये पार्ट वन है। सो, मैंने ये सोचा कि इतनी सारी हमारे India में फ्री फायर की टीम्स हैं, तो सारी टीमों पे एक स्पॉटलाइट डालते हैं, उनके प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं, उनके पास्ट परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं और किस तरीके से उनका फ्यूचर होने वाला है, क्या प्लेयर composition है, किस मैप पे उनका क्या गेम चल रहा है। सो, ये सारी चीजें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी और आने वाले टाइम में और भी इसके पार्ट्स आने वाले हैं। सो, मैंने ये सोचा कि सबसे पहले स्टार्ट करते हैं with the OGs of Free Fire, जो कि मैं कहूंगा इस कम्युनिटी के पुराने हैं सबसे ज्यादा और one of the finest team in India है, TotalGaming Esports। तो इनके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, सीधा चलते हैं वीडियो के ऊपर। सो, अगर हम बात करें TotalGaming Esports के बारे में तो यहाँ पे हमें कौन-कौन देखने को मिल रहा है। FOZZY AJAY हैं जो कि टीम के आईजीएल है, mafia Bala, mafia delete and Ansh. अगर इस लाइनअप की मैं बात करूँ तो अब इसमें थोड़े चेंजेस आ चुके हैं, क्योंकि अंश को हमें हम अब देख सकते हैं कि वो टाइकून्स में खेलते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। सो, दो प्लेयर्स का जो एडिशन है, क्योंकि लिक्विपीडिया का पेज है एंड ये अपडेटेड नहीं है, सो जो दो नए प्लेयर्स यहाँ पे ऐड होंगे वो हैं आपके TG Rohit and TG ड्रैगॉर्ग जीआरजी, आप कह लें ड्रैगो। सो वो दो प्लेयर्स ऐड हो चुके हैं यहाँ पे, वो भी जल्दी ये पेज अपडेट होगा तो हमें जरूर से देखने को मिलेंगे। सो, अब इस टाइम पे अगर हम बात करें TG की, टोटल गेमिंग की लाइनअप ऑलरेडी बहुत स्ट्रांग थी, बट रिसेंट डेज में जो मेटा चेंज हुआ है तो उस मेटा के वजह से थोड़ी प्रॉब्लम टीम को हुई है। कल नेड का मेटा आया, ज्यादा फायर पावर का मेटा आया, जिसकी वजह से टीम का परफॉर्मेंस थोड़ा लड़खड़ाता हुआ हमें दिख रहा था। बट अगर मैं बात करूं ड्रैगॉग की और अगर मैं बात करूं TG रोहित की, तो ये दो प्लेयर्स बहुत ज्यादा फायर पावर रखने वाले प्लेयर्स हैं एंड डिलीट उनके साथ अगर है तो अलग ही एक गेम होने वाला है। तो ये अब एक क्वेश्चन रह जाएगा कि लाइनअप जो रहेगी वो किस तरीके से रहा करेगी। जो मुझे लगता है कि टोटल गेमिंग के पास अब छह से सात प्लेयर हैं, एक दिन में बहुत सारे टूर्नामेंट्स खेलने होते हैं, तो लाइनअप इन्हीं साथ में रोटेट की जाएगी बहुत ज्यादा। अब चलिए एक एक प्लेयर पे थोड़ा यहां पे हम बात करते हैं। अगर हम FOZZY AJAY की बात करें तो यहाँ पे India के फाइनेस्ट प्लेयर हैं FOZZY AJAY और सबको ये वाली बात पता है। और जिस तरीके की आईजीएलिंग है अपनी टीम को इंटरनेशनल लेवल पे भी जाके इन्होंने कमाल करके दिखाया। बहुत सारी जगहों पे जहां पे टोटल गेमिंग ऑलमोस्ट खत्म होने वाली होती है, हमने देखा कि FOZZY AJAY की वो आईजीएलिंग और वो नेक्स्ट लेवल हैवी ड्राइवर वाली कार से रोटेशन, जहां पे एक तरह से बस एलिमिनेट होने वाली है टीम और उन्होंने अपनी टीम को जितवाया है। So for me one of the finest IGL FOZZY AJAY को मैं कहना चाहूंगा और अब तक का मुझे लगता है पूरे फ्री फायर कम्युनिटी में इस चीज से कोई डिसएग्री भी नहीं करेगा मेरे। अगर हम माफिया बाला की बात करें तो वी नो दैट कि माफिया बाला एक वक्त के सबसे ज्यादा शानदार स्नाइपर में आते थे, बट जब से माफिया का एडिशन हुआ है तो हमने माफिया बाला को देखा है सपोर्ट रोल पे, जहां पे आगे भी खेलते हुए हमें बहुत बार ये दिखे हैं। सो अब देखना है कि जब दो तीन असॉल्टर अब इनके पास टीम में ऑलरेडी हैं तो ये क्या करते हैं, क्योंकि एक स्नाइपर भी, एक फुल टाइम स्नाइपर भी टीम में ऑलरेडी है, तीन असॉल्टर्स बहुत ज्यादा आगे, तो देखना है कि क्या माफिया बाला अपने आप को सपोर्टर ही के रोल पे आने वाले टाइम में देखते हैं या कुछ उनके तरफ से हमें कुछ चेंजेस आते हुए देखने को मिलेंगे उनके गेम प्ले में। अगर हम बात करें टीजी माफिया की, तो इस आ, माफिया को मैं हमेशा कहना, कहता हूं कि सबसे छोटा प्लेयर, यंगेस्ट प्लेयर और one of the finest sniper, जिसके हमने शॉट्स देखे हैं, चाहे वो कार 98 हो, चाहे वो एम ए टू बी हो, चाहे वो कोई सी भी स्नाइपर हो, अलग ही आग लगा देता है। और आजकल तो मैं ये चीज देख रहा हूं कि माफिया क्लोज में जा जाके लोगों को मार रहा है। अगर माफिया को अगर वेक्टर मिल जा रही है, अगर एम एटीन एटी सेवन मिल रहा है, तो ये स्नाइपर लास्ट जोन में स्नाइपर को त्याग के असॉल्ट राइफल उठा उठा के लोगों को मार रहा है। सो एक कंप्लीट प्लेयर बनता हुआ मुझे माफिया दिख रहा है आने वाले टाइम में। अगर मैं डिलीट की बात करूं तो ये प्लेयर एक अलग ही प्लेयर है। एक फॉर्म था डिलीट का जो चले पे चले आ रहा था, जहां पे असॉल्टिंग में नंबर वन नाम, रशिंग में नंबर वन नाम डिलीट का होता था। इनका नाम जैसे कि दर्शाता है डिलीट, जब ये आते थे तो ये प्लेयर्स को डिलीट करते थे। अभी हाल ही में मैं बात करूंगा कि डिलीट का वो परफॉर्मेंस हमें देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है जो पास्ट में हमें देखने को मिलता था। आ, वही वाली बात है गाइस कि form is temporary but class is permanent and this is a classy player. I hope कि जल्दी से ये वापस वही फॉर्म लेकर आएंगे और डिलीट करते चले जाएंगे सबको। अब गाइस हमारे अगले प्लेयर जो हैं वो है, वो हैं टोटल गेमिंग के रोहित। एक नया एडिशन हुआ है, टीम को बहुत ज्यादा जब जरूरत थी फायर पावर की, तो अज्जू भाई और आपके FOZYAJAY ने टीजी रोहित को लेकर आए। इनका ऐसा लिक्विपीडिया पे कोई पेज नहीं है, तो हमें पता है रोहित का गेम प्ले कितना ज्यादा क्लोज में डेडली है, और जिस तरीके से अभी जब से इनका एडिशन हुआ पिछले एक दो हफ्ते से ये लगातार खेलते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं, अलग ही नेक्स्ट लेवल का फायर पावर बढ़ चुका है। सो ये प्लेयर एक की रोल निभाने वाला है, अदा करने वाला है, जहां पे फ्रैगिंग की जब बात आएगी तो डिलीट के साथ आपको रोहित देखने को मिलेगा। और डिलीट एंड रोहित के लिए मैं ये चीज कह सकता हूं कि एक डेडली डुओ बनता हुआ हमें देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में। अब जो एक नया एडिशन हुआ है, अभी दो दिन पहले ये नया एडिशन हुआ है, टीजी ड्रैगॉर्ग, और आप इनको कहते हैं ड्रैगो जीआरजी, जो कि ये नेपाल के प्लेयर हैं। टीजी रोहित भी एक नेपाल के प्लेयर है, तो दो नेपाल के प्लेयर को यहाँ पे टीजी में लाया गया है। और दोनों प्लेयर की अगर हम बात करें, ड्रैगॉर्ग जिस तरीके से असॉल्टिंग करता है, जो इसकी नेडिंग है, एक नेक्स्ट लेवल है। तो इस टाइम पे टोटल गेमिंग में ड्रैगॉर्ग के एडिशन से टोटल गेमिंग रोहित के आने से बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो गई थी, बट ड्रैगॉर्ग के आने से और भी ज्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। तो अब अगर हम टोटल गेमिंग की बात करें तो हमारे पास ओवरऑल पे एक बहुत कंप्लीट टीम हो चुकी है, जहां पे India का one of the best IGL है, one of the best sniper है, आपके पास एक बहुत ज्यादा आ, काम कंपोजर वाला प्लेयर है जो कि है माफिया बाला, जो वक्त आने पे अलग ही अलग चमत्कार करते हुए हमने उनको देखा है, सोलो बूया निकालते हुए देखा, और फिर तीन असॉल्टर आते हैं जो मैं कहता हूं India लेवल पे नेक्स्ट लेवल है, जो कि आपका TG delete, TG Rohit and TG ड्रगॉग। सो मुझे समझ नहीं आ रहा क्या करने वाले हैं, आग लगाने वाले तो हैं, ये वाली बात पक्की है गाइस। तो गाइस यहाँ पे पूरी ये लाइनअप हो गई है जो टीजी की अभी इस टाइम पे हम देख रहे हैं। सो FOZYAJAY आईजीएलिंग करते हुए हमें देखने को मिलेंगे, माफिया बाला, हम हमें सारे लोगों का रोल पता है। अब जो हमें जिस तरीके से पता है कि यहाँ पे ओवरऑल पे आपके यहाँ सात क्यों लिखा हुआ है, छह होना चाहिए वैसे तो, यस। तो ये छह प्लेयर्स इस टाइम पे मेन लाइनअप पे आपके टोटल गेमिंग के। सो, हम मोस्ट ऑफ द टाइम अगर मैं बात करूं तो हमें किस तरीके से लाइनअप देखने को मिलेगा मैं वो बताने वाला हूं यहाँ पे। सो गाइज मेरे अकॉर्डिंगली जो मैंने शॉर्ट एक बनाया था, आ, सोचा है कि देखिए तीन लाइनअप्स हमें देखने को मिलेगी और किस हिसाब से मिलेगी। अभी जो रिसेंट हमें लाइनअप देखने को मिलेगी, अभी मैं मानता हूं कि ड्रेगॉर्ग एक नया प्लेयर है तो ऐसा नहीं है कि उसको डायरेक्टली बड़े लीग्स में खिला दिया जाएगा। अभी उसको जो India रीजन के छोटे छोटे टूर्नामेंट्स होते हैं उसमें खिलाया जाएगा ताकि सिंक्रोनाइजेशन अच्छा हो जाए टीम के साथ। जो पहला लाइनअप है जो हम बड़े टूर्नामेंट्स में खेलते हुए देखेंगे वो यही रहने वाला है। FOZYAJAY हमें देखने को जरूर से मिलेंगे, Mafia as a sniper, Delete and Rohit हमें देखने को मिलेंगे। सेम अगर हम दूसरे पे अगर बात करें तो मैं कहूंगा कि हमें माफिया बाला देखने को मिलेंगे जो रोल अदा करेंगे आईजीएल का, उनके साथ हमें रोहित ड्रैगॉर्ग का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा और माफिया जरूरत है स्नाइपिंग के लिए। बट जब मैं कहता हूं अगर ये सेम छह लोग अभी छह महीने तक अगर टोटल गेमिंग में टिक गए और कोई लाइनअप में चेंज नहीं आया तो मुझे ऐसा लगता है कि जो नए लोग हैं उन्हें मौका दिया जाएगा और हमें एक देखने को मिलेगा लाइनअप जो सबसे डेडली लाइनअप हो सकता है टोटल गेमिंग का, वो है माफिया, रोहित, ड्रैगॉर्ग और डिलीट का। माफिया स्नाइपिंग कर सकता है, माफिया सपोर्ट का काम भी कर सकता है पीछे रह के स्नाइपिंग पे, और तीन लोग आगे जिस चीज की जो मेटा भी चल रहा है नेड का, फायर पावर का, तेज रोटेशन का, उसमें रोहित, ड्रैगॉर्ग और डिलीट की अगर हम बात करें तो ये तीनों प्लेयर आग लगा देंगे, बूम बाम कर देंगे। सो जो तीसरा लाइनअप है वो मुझे नहीं लगता कि अभी हमें तीन चार महीने देखने को मिलेगा TotalGaming Esports का, बट हाँ ये टीम सेटल डाउन हो गई तो ये बात मैं कह सकता हूं कि ये लाइनअप जब आएगा आपका चार प्लेयर का तो ये बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल होगा। बट फिलहाल के लिए हम पहला और दूसरा ही लाइनअप होते हुए देखेंगे। सो गाइज अभी तो ये एक छोटा सा analysis था सिर्फ प्लेयर्स पे, उनके प्लेयर फॉर्मेशन पे। अगर मैं maps की बात करूं और सारी चीजें तो TotalGaming Esports के उस डेप्थ में मैं क्यों नहीं गया, बिकॉज इनके तीनों maps बहुत अच्छे हैं, चाहे वो परगेटरी हो, चाहे वो कालाहारी हो, चाहे वो बरमूडा हो। ये टीम का जो मेन फोकस है, बिकॉज ये India में सबसे बेस्ट में आते हैं, बेस्ट ऑफ बेस्ट में आते हैं, इंटरनेशनल खेल चुके हैं। सो इस टीम के बारे में हम सब कुछ जानते हैं, बट जो प्रॉब्लम आ रही थी वो आ रही थी आपके लाइनअप में, जिस चीज को अब सुधार लिया गया है कहीं ना कहीं। तो I know for a fact TotalGaming Esports आने वाले टाइम में ये लाइनअप लेके अगर खेलती है, जो तीन लाइनअप यहाँ पे मैंने लिखा है, आग लगाने वाली, और खास के जब से नए प्लेयर्स का एडिशन किया गया, बहुत सोच समझ के किया गया है। और ऑब्वियसली एक India की टॉप नॉच टीम है तो इस टाइप का डिसीजन हम एक्सपेक्ट भी कर रहे थे, नॉट अ बिग सरप्राइज कि इन्होंने नए और इतने स्ट्रांग प्लेयर्स को अपनी टीम में लिया है। सो मैं बस यही कहना चाहूंगा कि मुझे ऐसा लगता है TotalGaming Esports का जो परफॉर्मेंस डाउन थोड़ा अभी रिसेंट डेज में रहा है वो वापस बैक ऑन ट्रैक आने वाला है, बूम बाम हमें बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। एंड आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर से करिएगा चैनल को। अभी सिर्फ ये TotalGaming Esports में मैंने किया, उसके अलावा अब नेक्स्ट आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि इस तरीके का एक शॉर्ट analysis और उनके प्लेयर composition के बारे में मैं किस टीम के बारे में बात करूं, तो जिसका ज्यादा कमेंट रहेगा जिस टीम को भी लेके मैं उस टीम पे नेक्स्ट बनाऊंगा। And that is it, thank you so much guys, do like, share and subscribe. Lots of love from Blackbeard2oP.